Hello friends, welcome to SITARAM IAS YouTube channel. In this video we will discuss 10 important tips for answer writing in UPSC CSE mains. 2023 UPSC mains का आपने पेपर देखा है, आप वहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्वेश्चंस को किस तरह से हैंडल करने की वहाँ पे जरूरत थी, क्योंकि क्वेश्चंस जो है वो काफ़ी डिमांड कर रहे थे आपके बैकग्राउंड जो नॉलेज है किसी सब्जेक्ट या किसी टॉपिक का, उसको जानने की, वहाँ पे उसको रिप्रेजेंट करने की। तो इसके बेसिस पे हम यहाँ पे टेन टिप्स को यहाँ डिस्कस करेंगे। और पहली टिप जो आप देखने वाले हैं वो है कि क्वेश्चन जो पूछा गया है उसको माइक्रो पार्ट्स में डिवाइड करना है, ब्रेक करना है। अब जैसे कि जी एस वन का क्वेश्चन है आपके सामने, थर्ड क्वेश्चन है, वर्ल्ड हिस्ट्री से क्वेश्चन है, तो आपको सबसे पहले समझ में आ जाना चाहिए वर्ल्ड हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा है। फिर इसमें वर्ल्ड की बात की गई है, ठीक है, विश्व की बात की गई है। इसके अलावा यहाँ पे पूछा गया है सोशो इकोनॉमिक इफेक्ट, तो इफेक्ट पूछे हैं, दो पूछे हैं, सोशल और इकोनॉमिक इफेक्ट किस चीज़ का है, रेलवे के इंट्रोडक्शन का, ठीक है, in different countries of world. तो आपको चार चीज़ यहाँ से क्लियर हो जानी चाहिए। एक तो है आपका वर्ल्ड के बारे में बात करना है, तो वर्ल्ड को आप यहाँ पे एक मैप के थ्रू यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ को, ठीक है, और इस तरह से आप मैप बनाएंगे तो काफ़ी आपके क्वेश्चंस की जो डिमांड है वो यहाँ पे सर्व हो जाती है, ताकि एग्जामिनर जो है ईजिली उन चीज़ों को वहाँ पे देख सके कि आपने टेन मार्कर क्वेश्चन में क्वेश्चंस जो है उसकी डिमांड जो है उसको समझा है या नहीं समझा है, ठीक है। तो इस तरह से आप चार चीज़ें हैं कि वर्ल्ड का मैप बनाएंगे, वहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे कि कैसे कॉलोनाइजेशन वहाँ पे हुआ, कैसे रेलवे का इंट्रोडक्शन से कॉलोनाइजेशन बढ़ा, तो बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं आप वहाँ पे डाल सकते हैं, कॉलोनाइजेशन वाला है, ठीक है। इसके अलावा वहाँ पे जो डेमोक्रेसी के लिए स्ट्रगल था, इंडिपेंडेंस के लिए स्ट्रगल था, उससे किस तरह से फ़र्क पड़ा है, यहाँ पे सब चीज़ आएगी। यहाँ पे सिर्फ कॉलोनाइजेशन की बात नहीं है, सोशो इकोनॉमिक इफेक्ट जो है वो सभी उसमें आ जाने हैं। तो social effect, economic effect, railway के इंट्रोडक्शन और वर्ल्ड, तो ये चार चीज़ें यहाँ पे सर्व होनी है माइक्रो पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद में। सेकेंड टिप देखिए आप यहाँ पे, आंसर आपका जो है ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव का मतलब आप समझेंगे कि क्वेश्चन आपको यहाँ पे गिवन है, मॉडर्न हिस्ट्री का है, जी एस वन का ही क्वेश्चन है, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का। ये जो मोस्ट सभी क्वेश्चंस जो है मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री UPSC mains के लिए है, और इसमें जो पेपर्स हैं जी एस वन टू थ्री तीन इसमें शामिल किए गए। अब यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे, ऑब्जेक्टिविटी की बात करेंगे तो इसमें देखिए यहाँ पे पूछा है कि डिफरेंस पूछा है एक चीज़, तो यहाँ पे ध्यान रखें सबसे पहले डिफरेंस पूछा है महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर की जो सोच जो है उसके बारे में पूछा है, अप्रोच है उनकी एजुकेशन और नेशनलिज्म के बारे में। तो अब जो चीज़ पूछी है उसी पे फोकस करना है, ठीक है, वहाँ पे ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए कि हाँ ये चीज़ें जो है आपकी एजुकेशन के बारे में है और ये चीज़ आपकी नेशनलिज्म के बारे में है, ठीक है। तो ऐसे वहाँ पे आप डिफरेंस दिखा सकते हैं, तो तब जाके आंसर आपके ऑब्जेक्टिव बनेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिविटी में आपको मेन चीज़ ध्यान रखना है कि उस जो टॉपिक पूछा है उसके अराउंड ही बात करनी है, एजुकेशन और नेशनलिज्म के अलावा वहाँ पे नहीं जाना है, क्योंकि आपका अच्छे से मालूम है 150 वर्ड का क्वेश्चन है, तो इसमें 150 वर्ड में आपका आंसर होना चाहिए। यहाँ पे दोनों जो ये पर्सनैलिटी है इनके टू सेगमेंट है एजुकेशन और नेशनलिज्म पे, तो सिर्फ इन्हीं के अराउंड जो है बातें करनी है, इसके अलग अदर जो पॉइंट्स है वहाँ पे नहीं जाना है। फिर थर्ड जो है वो देखिए कि फोकस करना है आपको की डिमांड पे क्वेश्चन की, उसमें आपसे जो पूछा है उसके बारे में ही मेनली बात करनी है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है ज्योग्राफी का, जी एस वन का ही क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है आपसे कि जो फ्योर्ड जो है वो कैसे फॉर्म होते हैं, तो फोकस आपका हाउ जो लिखा हुआ है इस पर होना चाहिए, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में आप भले ही डेफिनेशन लिख दें फ्योर्ड क्या होता है, लेकिन इसकी प्रोसेस जो है उसको आपको एटलीस्ट यहाँ पे 70 वर्ड्स में डिस्क्राइब करना है। और इसकी डिमांड जो है कैसे बनते हैं, तो यहाँ पे आप डायग्राम वगैरह यूज कर सकते हैं जो हमने आगे इसमें मेंशन किया है, तो इस पे फोकस मेन करना है आपको। फिर है कि जो फ्योर्ड जो है why do they constitute some of the most picturesque areas of world. तो अब यहाँ पे जो पूछा है आपसे, डिमांड है आपकी कि कुछ एरियाज के नाम बताइए जो बहुत ही पिक्चरेस्क है, मतलब यहाँ पे आपका उनकी एक कल्चरल वैल्यू है, ठीक है, टूरिज्म में उनका इंपॉर्टेंस है। तो ऐसी कुछ पॉइंट आप फोर टू फाइव पॉइंट यहाँ पे ले सकते हैं, क्योंकि टेन मार्क का क्वेश्चन है, फोर टू फाइव से ज़्यादा यहाँ पे पॉइंट देना यूटिलिटी नहीं बनती है, क्योंकि जो प्रोसेस है ये काफ़ी बड़ी हो जाएगी। तो इस हिसाब से उसकी डिमांड को सर्व करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो हाउ पे इस यहाँ फोकस करना है और दूसरा वाई पे फोकस करना है। तो क्वेश्चंस में जो गिवन है इन वर्ड को आपको डिकोड करना है कि कैसे इनको मेंशन वहाँ पे कर सकते हैं, क्वेश्चन की डिमांड को सर्व कर सकते हैं। जो फोर्थ टिप है वो देखिए आपकी क्या है, इफेक्टिव प्रेजेंटेशन होना चाहिए। अब इफेक्टिव का मतलब क्या है कि जो क्वेश्चन गिवन है उसकी डिमांड को किस तरह से हम बेस्ट रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ताकि एग्जामिनर जो है उसको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़े और हम जो है आसानी से वहाँ पे नंबर जो है मार्क्स जो है स्कोर कर सकें। क्वेश्चन देखिए ये आपका है जी एस थ्री का, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा है कि डैम फेलियर जो है वो ऑलवेज कैटास्ट्रॉफिक होती है, स्पेशली तब जब डाउन स्ट्रीम साइड में रिजल्ट होता है कोलोजल लॉस का लाइफ और प्रॉपर्टी का। अब यहाँ पे देखिए आपको लाइफ और प्रॉपर्टी का जो कोलोजल लॉस है इसके बारे में बात करनी है। फिर डैम फेलियर पूछा है तो यहाँ पे ऑलवेज कैटास्ट्रोफिक है इस चीज़ को, तो आपको दो या तीन लाइनें जो है, दो या तीन पॉइंट जो आप कह सकते हैं उसमें इसको यहाँ पे मेंशन करना है। तो अब यहाँ पे आप ब्रेक करेंगे, जो फर्स्ट टिप मैंने बताई उसके बेसिस पे जब इसको ब्रेक करेंगे तो कैटास्ट्रोफिक इफेक्ट उसके जो है उसको दिखाना है यहाँ पे, पहली चीज़ ये हो जाती है डैम फेलियर के बारे में। फिर डाउन स्ट्रीम साइड जो है उसमें कोलोजल लॉस होता है लाइफ और प्रॉपर्टी का, ये दोनों चीज़ यहाँ पे दिखानी है। तो इस तरह से तीन पॉइंट सब टॉपिक आप यहाँ पे बना सकते हैं इस चीज़ का। और फिर आपसे पूछा है कि एनालाइज करना है वेरियस कॉजेज का डैम फेलियर के क्या क्या है। अब यहाँ पे आप जब पूछा है कि डैम फेलियर के कॉजेज क्या क्या है, तो यहाँ आप कोई फ्लो चार्ट बना सकते हैं कि कॉजेज ये है। तो इस तरह से आप फोर पॉइंट के फॉर्म में उसको यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपसे पूछा है टू एग्जाम्पल्स भी आपसे पूछे लार्ज डैम फेलियर्स के, तो यहाँ पे जैसे अभी रिसेंट में तीस्ता वाला चल रहा है, ठीक है, सिक्किम में, तीस्ता रिवर पर जो बने हुए तीस्ता थर्ड डैम वगैरह जो है, तो वहाँ पे आप सिंपली उसको डायरेक्टली दिखना चाहिए कि आपके टू एग्जाम्पल्स जो है वो ये है। इस तरह से आपको पॉइंट बना के यहाँ पे उनको शो कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको मैप है, जैसे और डैम वगैरह फेल हुए तो दो हैं, इसको आप सीधा डायग्राम में यदि आप बना सकते हैं तो इसको और भी बेस्ट हो जाएगा कि आपने दो जो डैम फेलियर जो हुए, ठीक है, उनको आपने अच्छे से रिप्रेजेंट कर दिया। तो इस तरह से आपको लोकेशन बेसिस पे मैप बना देना है, मैप से ईजिली वहाँ पे चीज़ें रिप्रेजेंट हो जाती हैं। डायग्राम बना देना है, जैसे फ्योर्ड वाला क्वेश्चन था वहाँ पे आपको डायग्राम बना देना है। फ्लो चार्ट आपने यहाँ पे देखा कि जब हमसे पूछा है कि लॉसेस क्या होते हैं तो लॉस को आप फ्लो चार्ट से दिखा सकते हैं, और जब जरूरत हो तो वहाँ पे आप टेबल भी बना सकते हैं। जैसे गांधी और जो टैगोर वाला क्वेश्चन था वहाँ पे आप टेबल बना सकते थे और दोनों का कंपेरिजन वहाँ पे कर सकते थे। तो उससे पॉइंट जो है इफेक्टिवली दिखते हैं, इफेक्टिवली वहाँ पे रिप्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट देखिए आप यहाँ पे ये है कि जो डायमेंशंस जो है आंसर राइटिंग में वो अधिकतम होनी चाहिए ताकि आंसर जो है उसमें डाइवर्सिटी हो, ठीक है। किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही क्वेश्चन वहाँ पे नहीं जा रहा हो, काफ़ी सारे सेगमेंट जो है वो हो सकते हैं। तो इसलिए आपको एक बेसिक सी एक ट्रिक है जो काफ़ी लोग इसको लिख के रखते हैं, पेस्टल जो अप्रोच है जिसमें आपका पॉलिटिकल है, इकोनॉमिक है, सोशल है और टेक्नोलॉजी का यूज है, लॉ या लीगल जो उसकी डायमेंशन है और इन्वायरमेंटल डायमेंशन। तो ऐसी अप्रोच जो है आप पेपर पर सबसे पहले लिख सकते हैं जो आपको इस शुरू में स्टार्ट में टाइम मिलता है वहाँ पे, और इसको डायमेंशन बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। अब जैसे देखिए क्वेश्चन आपसे है, जी एस थ्री का क्वेश्चन है, और यहाँ पे क्वेश्चन में आप देखिए कि किस तरह से यहाँ से पूछा है कि how does e technology help farmers in production and marketing of agriculture produce, और उसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। अब यहाँ से आपसे पूछा है, पहले दो डायमेंशन दे रखी है प्रोडक्शन में और मार्केटिंग में। अब आपको जो क्वेश्चन जो है इन एंड अराउंड आपके प्रोडक्शन के हिसाब से चलना चाहिए और दूसरा मार्केटिंग के हिसाब से चलना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे ई टेक्नोलॉजी आएगी, तो ई टेक्नोलॉजी का प्रोडक्शन में किस किस डायमेंशन आप यहाँ पे दे सकते हैं, कौन कौन से डायमेंशन में ये यूज हो सकता है, उसको आपको यहाँ पे रखना है। तो डायमेंशंस अलग अलग आनी चाहिए, अलग अलग फील्ड से आनी चाहिए, और आपको क्वेश्चन में उस चीज़ को देख लेना है कि किस चीज़ के बारे में वो चल रहा है। कई बार होता है कि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के बारे में बात किया तो हम प्रोडक्शन है, मार्केटिंग है, ठीक है, उसके बाद में उसका ब्रांडिंग है, इनके बारे में बात कर देते हैं। तो ये जो अलग अब आप कोई डायमेंशन नहीं ऐड कर रहे हैं, इनके सेगमेंट की फॉर्म में होनी चाहिए, अलग से उसका टॉपिक नहीं बनाना है, ताकि प्रोडक्शन और मार्केटिंग की बात जो पूछी है उसमें क्वेश्चन की जो डिमांड है वो वहाँ पे बाइफर्केट हो सके, और यहाँ पे आपकी जो डायमेंशन है अलग अलग एक साथ में यहाँ पे इंक्लूड हो सके। नेक्स्ट है आपका कि मिडिल ग्राउंड होना चाहिए जब आपसे कमेंट करने के लिए बोला जाए, ओपिनियन देने के लिए बोला जाए। अब जैसे आपके से यहाँ पे क्वेश्चन पुट किया है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है उसका कंसेप्ट जो है उसको इंट्रोड्यूस करना है, ठीक है। तो ये सिंपल सा पॉइंट है कि इसको इंट्रोड्यूस करना है, आप यहाँ पे सिंपली इसको लिख सकते हैं। अब इससे पूछा है इसके आगे कि how does AI help clinical diagnostics. अब यहाँ पे आपके पास में ऑप्शन है कि आप कौन कौन से इसके डायमेंशंस, कौन कौन से पॉइंट इसके लिखते हैं, क्या क्या चीज़ें लिखते हैं, ठीक है। इसके आगे थर्ड क्वेश्चन आपका यहाँ पे बनता है कि do you perceive any threat, ठीक है, to privacy of the individual in the use of AI in health care. अब आपको थ्रेट लगता है या नहीं लगता है, तो दो चीज़ आपके पास हो जाती हैं कि यस और दूसरा है नो। और लास्ट में आप लिख सकते हैं कि बैलेंस्ड अप्रोच लिख सकते हैं। तो आप कुछ सबसे पहले लिखेंगे कि नो वाला लिख सकते हैं, यस वाला लिख सकते हैं, लेकिन आपको अपना जो ओपिनियन है वो एक मिडिल पाथ वाला रखना है, ठीक है। वहाँ पे आपकी क्रिटिकलिटी, आंसर की क्रिटिकलिटी वहाँ पे शो होनी चाहिए कि आप एक क्रिटिकल थिंकिंग रखते हैं, ठीक है, और दोनों ही पर्सपेक्टिव पे आप जो है पॉइंट वहाँ पे रख सकते हैं। तो इस तरह से आप खुद की कमेंट जो है, ओपिनियन जो है, वहाँ पे मिडिल ग्राउंड आपको हमेशा बनाए रखना है। एक क्वेश्चन ये भी देख लीजिए, जी एस थ्री का है शायद ये, हाँ जी एस थ्री का है कि डेवलपमेंट और वेलफेयर स्कीम्स जो है। अब देखिए डेवलपमेंट पूछा है और वेलफेयर स्कीम्स के बारे में पूछा है कि वल्नरेबल सेक्शंस के लिए जो है by its nature are discriminatory in approach, उसने स्टेटमेंट दिया है। अब हमसे पूछा है कि डू यू एग्री। अब एग्री में आप यस भी कर सकते हैं और नो भी कर सकते हैं, तो आप अपने आर्गूमेंट जो है इसके फेवर में और इसके अगेंस्ट में दोनों को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और लेकिन आपसे पूछा है कि यदि आप यस करते हैं उसके बारे में एग्री करते हैं तो आपको रीजन भी उसका देना है, और यदि आप नो लिखते हैं तो यहाँ पे आपको उसका रीजन देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस बात पे मेनली फोकस करना है कि यहाँ पे मिडिल ग्राउंड होना एक बेसिक रिक्वायरमेंट हो जाती है आंसर के लिए, ठीक है। टिप सेवन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि शॉर्ट पॉइंट लिखने हैं बजाय बड़े बड़े पॉइंट लिखने के, क्योंकि जब आप शॉर्ट पॉइंट लिखेंगे तो आप जैसे फोर पॉइंट लिखते हैं सिंपली, ठीक है, बेसिक किसी आंसर में फिफ्टी मार्कर में, और आप उसके अलावा दूसरे क्वेश्चन में आप सिक्स पॉइंट्स वहाँ पे रखते हैं, ठीक है। तो सिक्स पॉइंट्स जो है उसमें आपको डाइवर्सिटी आ जाएगी, वहाँ पे आपकी डायमेंशंस आ जाएंगी, ठीक है, और वहाँ पे आपकी जो क्रिटिकल रीजनिंग और थिंकिंग और जो आपकी लॉजिकल पर्सपेक्टिव जो है सोचने का वहाँ पे क्लियरली रिप्रेजेंट होता है बजाय लेस पॉइंट्स के। कई लोग जो है पैराग्राफ फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे और भी कम वहाँ पे जो है क्लियरिटी आती है। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट जितना आप बना सकते हैं इतने में यदि लिखेंगे तो बेस्ट मार्क्स जो है वहाँ पे फैच कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए पूछा है डिस्टिंग्विश करना है between care economy and monetise economy, ठीक है। अब इन दोनों में आपसे पूछा है तो आप जितने ज़्यादा यहाँ पे पॉइंट लिख सकते हैं उसके बेसिस पे ही अपन जो है अधिकतम मार्क्स जो है यहाँ पे ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे पूछा है कि दोनों का डिफरेंस क्या है और वुमन एम्पावरमेंट के थ्रू जो है केयर इकोनॉमी को मोनेटाइज इकोनॉमी में कैसे लाया जा सकता है। तो हम जितने ज़्यादा पॉइंट होंगे उतने ही ज़्यादा वहाँ पे मार्क्स ले सकते हैं। नेक्स्ट है कि आंसर जो है उसको पॉइंट फॉर्मेट्स में लिखना है। अब देखिए यहाँ पे पूछा है आपसे कि Indian diaspora has scaled new heights in west, ठीक है। अब वेस्ट की बात कर रहे हैं तो आपका वेस्ट एशिया हो गया या फिर यूरोप हो गया या फिर आपका यूएस कनाडा वगैरह हो गया, तो ये सब कंट्रीज हैं उनको वहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो अब देखिए वेस्ट में पूछा है वेस्ट में आप ऑस्ट्रेलिया वगैरह जो है इनको भी वहाँ पे यूज कर सकते हैं, यहाँ पे डायस्पोरा जो जा रहा है, ठीक है। ये आपका स्टेटमेंट दिया था, इसको आपको एक बार रीड करना था, इसकी डायमेंशन समझना था कि डायस्पोरा के बारे में पूछा है और नई हाइट्स जो हम ले रहे हैं, जैसे कि आपका लीडरशिप है, वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन मेन चीज़ पूछा है आपको डिस्क्राइब करनी है इसकी इकोनॉमिक और पॉलिटिकल बेनिफिट्स इंडिया के लिए। अब आपको जो मेन चीज़ है पॉइंट लिखने हैं इकोनॉमिक बेनिफिट पे और पॉलिटिकल बेनिफिट पे। अब टेन मार्कर है आपके, फोर फाइव पॉइंट यहाँ पे आ सकते हैं, फाइव पॉइंट्स यहाँ पे आ सकते हैं और आपका आंसर जो है कंप्लीट हो सकता है। लेकिन पॉइंट्स में आप यदि लिखेंगे तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। ऐसे फाइव पॉइंट आप लिखेंगे, फाइव टॉपिक लिखे, सब पॉइंट लिख देंगे उसका, फिर उसका एग्जाम्पल वगैरह भी हम दे सकते हैं। जैसे कि पॉलिटिकल लीडरशिप जो है उसमें आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, जैसे ऋषि सुनक वगैरह जो है, ऐसे काफ़ी एग्जाम्पल जो है। मैं कंटेंट आपको नहीं बता रहा हूँ, बस आपको एक डायमेंशन बता रहा हूँ कि किस तरह से उन चीज़ों को आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं और आंसर जो है उसको और भी इफेक्टिव बना सकते हैं। नेक्स्ट भी चलते हैं, उसमें है आपका क्वेश्चन आपके सामने गिवन है ये, और इसमें आपसे पूछा है जी एस टू का क्वेश्चन है कि कंटेम्प्रेरी एग्जाम्पल्स जो है आपको यहाँ पे रखने हैं और वो आपकी प्रैक्टिस जो है सबसे बेस्ट होती है यदि आप न्यूज़पेपर रीड करते हैं तो, ठीक है। और या फिर आप टॉपर्स के जो आंसर्स हैं वहाँ से यदि कुछ पॉइंट हैं उनको ऐड कर लेते हैं अपने नोट्स में तो उनको भी यहाँ पे बेस्ट तरीके से रख सकते हैं। लेकिन आप न्यूज़पेपर बेहतर तरीके से यूटिलाइज करते हैं तो कंटेम्प्रेरी एग्जाम्पल लिखने में आपको कोई इशू नहीं होगा और इससे जो है वैल्यू एडिशन बहुत अच्छा होता है आंसर में। और यहाँ पे क्वेश्चन को जब देखेंगे तो यहाँ पे आपको इसका रिलीवेंस भी महसूस हो जाएगा। इसमें पूछा है कि explain the constitutional perspectives of gender justice with the help of relevant constitutional provisions and case laws. तो सुप्रीम कोर्ट के केसेस जो है उनको आप यहाँ पे रखना है। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जो दिए गए हैं, ठीक है, जेंडर इक्वलिटी का है, जेंडर जस्टिस का है, फंडामेंटल राइट है, ठीक है, डीपीएसपी है, इन सब चीज़ों को यहाँ पे मेंशन करना है और समझना है जेंडर जस्टिस। अब जेंडर जस्टिस में सिर्फ आपको वुमन ही नहीं रखना है, ठीक है, ट्रांसजेंडर्स जो है, ठीक है, ये भी एक जेंडर जस्टिस का हिस्सा है। और सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स जो है आप वुमन के बारे में भी लिखेंगे और ट्रांसजेंडर के बारे में भी लिखेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जो है वो कॉमन रहेंगे, बाकी जो वुमन और ट्रांसजेंडर जो है इनके बारे में केस लॉज जो है सुप्रीम कोर्ट के, उनको यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप कंटेम्प्रेरी एग्जाम्पल्स बहुत बेनिफिशियल होंगे। कर्नाटका गवर्नमेंट जो है उसने ट्रांसजेंडर को वन परसेंट हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन अलाउ किया था, ठीक है, तो उसको आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं as a value addition point, ठीक है। फिर सुप्रीम कोर्ट के रूलिंग्स एंड नालसा वाला जो एक्ट था, ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो है कंटेम्प्रेरी एग्जाम्पल्स के फॉर्म में आप वहाँ पे पुट कर सकते हैं। और last but not the least यहाँ पे देखिए पूछा है नेटो जो है उसका एक्सपेंशन है, उसका स्ट्रेंथनिंग है, ठीक है, and a stronger US Europe strategic partnership. In US और यूरोप की स्ट्रेटेजिक जो पार्टनरशिप है वो बहुत अच्छे से काम कर सकती है, रणनीतिक साझेदारी जो है भारत के लिए अच्छा काम कर सकती है, इसके बारे में ओपिनियन पूछी है, ठीक है। अब ओपिनियन पूछी है, क्वेश्चन ऐसा है कि आप बेनिफिशियल कितना है इंडिया के लिए, क्या बेनिफिशियल है, वहाँ पे आप बेसिक पॉइंट जो है, जैसे कि आपका एक डिफेंस रिलेशंस है, ठीक है, इसके बाद में आपका सप्लाई चेन रेजिलियंस है, ग्लोबल वैल्यू चेन है, तो ऐसे कुछ कीवर्ड जो है इनको आप हाईलाइट करते चलें, कीवर्ड जो है उनको अंडरलाइन करते चलें, उनको बॉक्स बनाते चलें, तो वहाँ पे क्वेश्चन जो है ये 19-20 क्वेश्चन है, लास्ट के क्वेश्चन है, यहाँ पे टाइम भी बहुत कम बचता है और 15 मार्क का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप भले ही बहुत ही कॉमन आंसर लिख रहे होंगे उस टाइम पे, लेकिन यदि कुछ भी पॉइंट आप बेहतर तरीके से लिख रहे हैं तो उनको अंडरलाइन करें, उनको आप हाईलाइट करें, बॉक्स बनाएं, तो उससे आपको बहुत अच्छा वहाँ पे जो है बेनिफिट मिलने वाला है, मार्क्स भी अच्छे वहाँ पे मिल सकते हैं। और यहाँ पे लास्ट का क्वेश्चन है तो यहाँ पे आपकी ओपिनियन पूछिए वहाँ पे स्टेटमेंट के बारे में कि ओपिनियन क्या है, ठीक है। तो अच्छा काम कर सकती है तो इसको आपको दिखाना है नेटो कैसे बेनिफिशियल हो सकता है, इसका अलाई कंट्रीज जो है, इसकी मेंबर कंट्रीज हैं, उसका क्या बेनिफिट हो सकता है, और इसका जियो स्ट्रेटजिक सिग्निफिकेंस क्या है, जियो इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या है। ऐसे जो हैवी हैवी जो वर्ड्स जो होते हैं उनको आप बेहतर तरीके से आप यूज कर सकते हैं। फिर उसका आपको रीजन भी देना है और एग्जाम्पल्स भी देने हैं सपोर्ट में। तो सपोर्ट में यहाँ पे आपको फिर वही कंटेम्प्रेरी एग्जाम्पल्स वाले यहाँ पे डालने हैं। ऐसे ही आपका ट्वेंटी क्वेश्चन है, स्टेटमेंट दिया हुआ है कि sea is a important component of cosmos, ठीक है। तो समुद्र जो है ब्रह्मांड का महत्वपूर्ण घटक है, ये आपसे कहा है। और फिर आपसे पूछा है कि डिस्कस करना है in the light of our statement the role of IMO। अब इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती है मोस्ट ऑफ एस्पायरेंट को, और जिनका ज्योग्राफी ऑप्शनल होता है या फिर इन्वायरमेंट के बारे में बेहतर समझ होती है वो जरूर लिख सकते हैं कि इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कुछ पॉइंट 4 टू 5 पॉइंट वहाँ पे लिख सकते हैं। लेकिन जिनको नहीं आता है वो एक क्वालिटी पॉइंट जो है उनको हाईलाइट करें वहाँ पे, तो हाईलाइट जो है अंडरलाइन करना है, बॉक्स बनाना है, वहाँ पे बेनिफिशियल होता है ताकि आपको ने जो लिखा है वो बेस्ट रिप्रेजेंट हो सके, ठीक है। और जब ये लास्ट क्वेश्चन है तो आंसर जो चेकर जो है वो वहाँ पे आपको कुछ ना कुछ अच्छे मार्क्स वहाँ पे आपको देके जाए, ठीक है। तो ये आप इन चीज़ों से समझ सकते हैं, 10 टिप्स यहाँ पे हैं और, और भी कुछ पॉइंट मेंस आंसर राइटिंग के लिए जो आएंगे मैं नेक्स्ट वीडियोज़ में आपके साथ शेयर करूँगा। Thank you for watching this video.